नमस्कार दोस्तों, हमारी YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आपको स्वस्थ बनाने के विषय में, आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विषय में। प्याज के हाथ पर रगड़ने से होते हैं ये चमत्कारी फायदे, यकीनन आप जानकर दंग रह जाएंगे। दोस्तों, आपने एक बात तो सुनी होगी और अगर किसी से नहीं सुनी होगी तो महसूस तो जरूर की होगी। जिंदगी में जो चीजें हमें रुलाती हैं उसके फायदे बहुत अधिक होते हैं। प्याज हमारे किचन का अभिन्न अंग है और इसका इस्तेमाल खाने में हर रोज होता है। पर प्याज का इस्तेमाल आप खाना बनाने के अलावा भी कुछ छोटी-छोटी चोटों या बीमारियों में भी कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों जानते हैं प्याज के कुछ अन्य महत्वपूर्ण फायदे जिसका उपयोग आप छोटी-मोटी बीमारियों या चोट लगने पर कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं प्याज के फायदे। कीड़ा काटने पर उस जगह प्याज घिसने से बहुत अधिक फायदा मिलता है। यह सुनने में थोड़ा अजीब जरूर लग रहा होगा, पर यह बिल्कुल सच है। आगे से जब भी आपको कोई छोटा मोटा कीड़ा काट ले तो उस जगह पर आप प्याज रखने, आपको तुरंत फायदा मिलेगा। हाथों में जलन होने पर भी आप प्याज का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि प्याज बहुत ठंडा होता है और इसकी प्रकृति दर्द निवारक औषधि की तरह होती है। ऐसे में हाथों में जलन होने पर इसे मलने से आपको काफी आराम मिलता है। यदि आपकी उंगली में या शरीर के किसी भाग में कुछ चुभ गया है तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, प्याज इसमें भी काम आता है। बस आप एक प्याज का छोटा सा टुकड़ा लें और उसे फांस वाली जगह पर 40 मिनट तक घुमाएं। चुभी हुई चीज अपने आप बाहर आ जाएगी। प्याज के रस को पानी में मिलाकर चेहरे पर लगाने से कील मुहासे कुछ ही दिनों में गायब हो जाते हैं। बालों की जड़ों में प्याज रगड़ने से बाल काले और मुलायम होते हैं। इतना ही नहीं, इससे बालों का झड़ना भी कम हो जाता है, जिससे बाल बढ़ने में मदद मिलती है। गठिया या जोड़ों के दर्द में प्याज के रस को सरसों के तेल में मिलाकर मालिश करने से आराम मिलता है। यदि पेशाब ठीक से नहीं आ रहा तो पेट पर प्याज के रस की हल्की मालिश करने से बहुत अधिक फायदा मिलता है। प्याज के रस में बैक्टीरिया नाशक गुण होते हैं, इसे घाव पर लगाने से इन्फेक्शन नहीं बढ़ता। कच्चे प्याज में मिथाइल सल्फाइड और एमिनो एसिड भी होते हैं, जिसकी वजह से Blood Pressure कंट्रोल करने में यह मदद करता है। प्याज में फाइबर अधिक होने से इसे हर रोज कच्चा खाने पर Pachan Tantr मजबूत होता है। Thyroid होने पर प्याज को रगड़ने से बहुत अधिक लाभ मिलता है। तो दोस्तों, आप भी प्याज के प्रयोग से बहुत सारी बीमारियों से निजात पा सकते हैं और इन छोटी-मोटी बीमारियों को घर बैठे ही ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें।
इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।